हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं दोस्त? चलिए उम्मीद है सब लोग अच्छे होंगे और अच्छा अच्छा रहना भी चाहिए दोस्त। और उन सारे विद्यार्थियों से मैं अपील करना चाहता हूं दोस्त जो ट्वेल्थ के हैं और जिनका एग्ज़ाम है 2022 में, वह इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखें दोस्त। अंत तक इस वीडियो में नोट कर लें कि कौन से चैप्टर से कितना नंबर का क्वेश्चन पूछता है, आप ज़रूर देखें और कॉपी में नोट करें। आप चाहे जहां भी पढ़ते हैं, जिस टीचर से पढ़ते हैं, उनसे कहिएगा अनुसार पढ़ाइए ताकि हमारा हंड्रेड मार्क्स पूरा कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो चलिए दोस्त देखते हैं, ये नया सिलेबस है आपका ट्वेल्थ का, देख सकते हैं my dear, board पे लिखा है यहाँ पे देखिए, Bihar board class twelfth English hundred marks, देख रहे हैं आप लोग। Syllabus for I S C, I com या आई ए, तीनों के लिए दोस्त, इंटरमीडिएट ऑफ साइंस हो या कॉमर्स हो या आर्ट्स हो, तीनों के लिए। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स दिखाई दे रहा है, रुक जाइए मैं ऊपर कर लूँ, गुड। अब आप देखिए खूब बढ़िया से आपको दिखाई देगा, एकदम बढ़िया से। चलिए अब देखिए, ये हंड्रेड मार्क्स का इंग्लिश है दोस्त, देख सकते हैं मेरे प्यारे फ्रेंड्स, ये आपका हंड्रेड मार्क्स का है, ठीक है। इसमें ऑब्जेक्टिव है साठ नंबर और आपका सब्जेक्टिव है फिफ्टी मार्क्स। अब यह साठ जो सिक्सटी मार्क्स है ऑब्जेक्टिव, इसमें से दोस्त आपका ये देखिए थर्टी सिक्स ग्रामर के है और ट्वेंटी फोर आपका टेक्स्ट बुक जो रेनबो पार्ट टू है और एक है स्टोरी ऑफ इंग्लिश, उन दोनों किताबों में से मिलाकर आपको ट्वेंटी फोर दिया गया है। और ट्वेंटी फोर में एक चीज़ देखिए, यहाँ पे माइनस फोर हम लिखे हैं और यहाँ पे माइनस सिक्स लिखे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको छत्तीस में से तीस बनाना होता है और यहाँ पे आपको चौबीस में से बीस बनाना होता है, यानी कि दोनों मिलाकर आप पचास बना सकते हैं, ठीक है, साठ में से। तो टोटल मार्क्स कितना है यहाँ पे देखिए, बीस ये, तीस ये, पचास हो गया। ये हुआ ऑब्जेक्टिव का। सब्जेक्टिव यहाँ पे देखिए, इसको भी दो भाग बांटे, ग्रामर और आपका टेक्स्ट बुक। तो ग्रामर से आता है दोस्त सत्रह ग्रामर के सेक्शन से सत्रह है और बुक से आपके तैंतीस है। कुल मिला के ये भी हो गया सत्रह तैंतीस पचास, और ये पचास प्लस और ये पचास प्लस दोनों मिलकर क्या हो गया दोस्त, सौ मार्क्स। ये आपके ऑब्जेक्टिव हैं और ये आपके सब्जेक्टिव हैं, ठीक है। अब हम इसको एक्सप्लेन में पढ़ेंगे कि कौन से चैप्टर से कितना नंबर का आता है, ये जानना बहुत जरूरी है दोस्त, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखना, मैं बोला वीडियो को अंत तक देखना, नहीं तो देखने से कोई फायदा नहीं हुआ, ठीक है। अब आइए यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं दोस्त, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहले मैं आपको लेकर चल रहा हूँ ऑब्जेक्टिव में। कहाँ पे दोस्त? पहले हम लोग पढ़ेंगे ऑब्जेक्टिव ग्रामर सेक्शन, जो कि 36 नंबर का। अब भाई जो नया में हो सकता है कि आपका यह हो जाए 100 क्वेश्चन आ जाए दोस्त, ग्रामर और टेक्स्ट बुक दोनों मिलाकर मैं बता रहा हूँ, ये दोनों, इसको भी लेकर और इसको भी लेकर, अगर इस साल 100 ऑब्जेक्टिव दिया, 50 बना रहेगा नरेशन है, थ्री सिक्सटी रहता है, यानी साठ रहता है क्वेश्चन, तो अगर सौ आता है तो इसकी भी संख्या बढ़ सकती है, ठीक है दोस्त। टाइम एंड टेंस बड़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सिक्स क्वेश्चन आता है। कितने क्वेश्चन आते हैं? सिक्स। कब? जब आपका साठ क्वेश्चन रहेगा तब, साठ क्वेश्चन रहेगा तब, साठ क्वेश्चन रहेगा तब। अगर आपका दोस्त ऑब्जेक्टिव सौ है तो इसकी भी संख्या बढ़ सकती है, ठीक है। प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन पर ध्यान देंगे दोस्त, प्रेपोजिशन चार आएगा कब? जब क्वेश्चन की संख्या सिक्सटी होगी तब। अगर क्वेश्चन की संख्या सौ हो गई तो इसकी भी संख्या बढ़ सकती है। आर्टिकल नियमानुसार तो एक ही देता है जब क्वेश्चन सिक्सटी रहेगा तो, लेकिन जब क्वेश्चन हंड्रेड हो जाए तो भाई इसकी संख्या चार तीन पाँच भी दे सकता है, ठीक है। अब आइए यहाँ पे, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्त, ये वाला, इस पर ध्यान देंगे। आर्टिकल के बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्त कि स्पेलिंग करेक्शन बहुत आता है, जिसको हम लोग बोलते हैं मिस स्पेल्ड। ये हर लड़का को पढ़ना चाहिए, मिस स्पेल्ड, सॉरी मैं ठीक से कर दूं, मिस स्पेल्ड जरूर पढ़ना चाहिए। ये स्पेलिंग करेक्शन का मतलब होता है आपका मिस स्पेल्ड। क्या होगा दोस्त? मिस स्पेल्ड यानी कि स्पेलिंग में सुधार करना होता है, ठीक है। उसके बाद होता है दोस्त सबसे इंपॉर्टेंट होता है सेंटेंसेज में क्या होता है, सेंटेंस को करेक्ट करने के लिए आता है, जो कि कम ट्रांस ट्रांसफॉर्मेशन, ये जो चैप्टर आता है ट्रांसफॉर्मेशन में आता है। नियमानुसार दोस्त स्पेलिंग एरर तो साठ वाले क्वेश्चन में दो ही देता है, लेकिन जब सौ क्वेश्चन कर देता है ऑब्जेक्टिव तो संख्या उसका चार हो सकता है, पाँच हो सकता है। और सेंटेंस ट्रांसफॉर्मेशन ये भी दोस्त चार देते थे आपके डिग्री से, रिमूव टू से, प्लस में आपके जो होते हैं बनाने के लिए डिग्री के बाद रिमूव टू, और ये असर्टिव से निगेटिव या इंट्रोगेटिव से असर्टिव, ये सब बहुत ही वीवीआई सेंटेंस है, जरूर इसको देखना my dear. Question की संख्या चार हो सकती है, अगर ऑब्जेक्टिव का संख्या सौ है तो बढ़ भी सकता है। उसके बाद use of adjective, use of adjective में मच का प्रयोग कहाँ होता है, मेनी का प्रयोग कहाँ होता है, सेवरल का प्रयोग कहाँ होता है, एनी का प्रयोग कहाँ होता है, सम का प्रयोग कहाँ होता है, कहाँ लगता है दोस्त हमारा एल्डर, कहाँ ओल्डर, कहाँ एल्डेस्ट, कहाँ ओल्डेस्ट, फार्दर, फर्दर, ये सब इंपॉर्टेंट है। इससे आपको लिटिल कहाँ लगता है तो मच कहाँ लगता है, मेनी कहाँ लगता है तो फ्यू का, ये सब समझ में आ जाएगा। एक बार देख लेंगे, या आप जो टीचर से पढ़ते हैं अगर आपको पढ़ाएँगे एडजेक्टिव, यूज ऑफ एडजेक्टिव, तो निश्चित आप बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्त, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ देखते हैं। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, नियमानुसार तो इसमें चार ही क्वेश्चन आता है, कब? जब क्वेश्चन की संख्या साठ हो। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट को ही दोस्त हम लोग सिंटेक्स बोलते हैं, इस पर ध्यान देना, इसी को हम लोग सिंटेक्स बोलते हैं। <clears throat> नियमानुसार क्वेश्चन की संख्या चार होगी, बट अगर ऑब्जेक्टिव सौ है तो इसकी भी संख्या बढ़ सकती है, ठीक है my dear. अब आते हैं नीचे, अब कह रहा है चूज the correct option, ये बहुत वीवीआई है, ये वर्ब से आते हैं my dear, चार हो सकता है, चार से अधिक भी हो सकता है, जिसमें आपका मॉडल हो जाएगा, मॉडल की संख्या तीन हो सकती है, चार हो सकती है। इन्फिनिटिव जिसको हम to go, to run, to play, to eat बोलते हैं, आप लोग जरूर पढ़ना। इन्फिनिटिव होते हैं जिनके बाद इन्फिनिटिव हो सकता है, क्या इन्फिनिटिव किसी वाक्य का ऑब्जेक्ट हो सकता है, क्या इन्फिनिटिव किसी वाक्य का कंप्लीमेंट हो सकता है, इस प्रकार से पढ़ना है। जीरंड पढ़ना है, इन्फिनिटिव पढ़ना है, एंड फॉर्म ऑफ वर्ब यानी कि वर्ब का पहला रूप, वर्ब का दूसरा रूप, वर्ब का तीसरा रूप और वर्ब का चौथा रूप और वर्ब का पांचवा रूप जरूर पढ़िएगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके बाद है दोस्त ये वाला देख लीजिए आपका एंटोनिम सिनोनिम। दोस्त अगर साठ क्वेश्चन रहेगा तो तीन पूछता है। Antonym is opposite word and synonyms का मतलब सिमिलर वर्ड। अगर क्वेश्चन की संख्या साठ है तो तीन पूछता है, अगर क्वेश्चन की संख्या सौ है तो ये पाँच हो सकता है, ठीक है। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, ये वीवीआई है, निश्चित ही आता है, ठीक है। इसकी संख्या मैं इसलिए नहीं दिया है कि कम देता है, ठीक है।
Important chapter for twelfth class. इसमें पढ़ना है conjunction, use of conjunction, conjunction का सही प्रयोग कहाँ होता है, और वाक्य को जोड़ने के लिए जरूर सीखना दोस्त। कंबाइन द फॉलोइंग सेंटेंसेस, इसी में पढ़ना था कॉम्बिनेशन। मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है ट्वेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आइए दोस्त मैं आपको बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट चीज। अब आइए यहाँ पे टेक्स्ट बुक में 36 के बाद ये 24 क्वेश्चन टेक्स्ट बुक में, जिसमें से आपका 10 नंबर प्रोज से ऑब्जेक्टिव है ये, सॉरी ये हाँ अभी ऑब्जेक्टिव बता रहे हैं, ग्रामर में से इतना बताएं, और ये आपका चला है किताब से। प्रोज में से 10 क्वेश्चन आएगा जिसमें आपका लेखक का नाम रहेगा, फिर से किस लेखक को नोबेल प्राइज मिला, कौन सा लेखक किस देश का है, कौन वार पोएट है, कौन नेचुरल पोएट है, जरूर याद रखना है। पोएट्री में यही सेम चीज़ चलेगा। स्टोरी ऑफ इंग्लिश में खूब ओल्ड इंग्लिश, मिडिल और आपका मॉडर्न पढ़ लीजिएगा। उसके बाद जरूर पढ़िएगा आप ड्रामा के बारे में और निश्चित, ओके, सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके आंखों के सामने भी भी आई है। देखते हैं दोस्त, सबसे पहले यहाँ पे देखिए सब्जेक्टिव में ए से आता है आपको क्वेश्चन की संख्या रहेगी 5, यानी ए से पूछेगा 5 को, आंसर देना है आपको 1, और रहेगा कितना नंबर का, 8 नंबर का। कितना मार्क्स करेगा दोस्त, 8 नंबर। लेटर अप्लीकेशन दोनों मिला के 2 रहेगा, बनाना है हमको 1, और कितना नंबर का आएगा, 5 नंबर का। ठीक है दोस्त, प्रेसी और पैसेज रहेंगे 2, बनाना है किसी एक को और मार्क्स मिलेगा 4। ट्रांसलेशन रहेंगे 7, बनाना है 5, और कुल एक एक नंबर का आता है यानी कि 5, ये मिला के हमारे 22 हो गए, 22 ग्रामर का। ठीक है, निश्चित ही ये रहेंगे, निश्चित ना का सवाल नहीं है दोस्त। इसके बाद आता है my dear text book में से क्वेश्चन देखिए, फिर एक प्रोज सेक्शन से दोस्त क्वेश्चन 4 रहेंगे और आंसर आपको 1 का देना है, और एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ पे 4 नंबर का क्वेश्चन एक ही का जवाब देना है और क्वेश्चन की संख्या 4 रहेगी। प्रोज में से एक्सप्लेन करना होता है किसी लाइन का, और 4-4 लाइन दिया रहेगा, मतलब 4 चैप्टर से, और किसी एक का देना है आपको, व्याख्या करना है। 80 से 60, साठों शब्दों में कर सकते हैं और आपको मिलेगा 4 नंबर। उसी प्रकार से एक पोएट्री में से रहेगा दोस्त, संख्या रहेंगे क्वेश्चन के 4, बनाना है 1 और मिलेगा 4 नंबर। ठीक है, अब आइए शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, ये ए क्यू ए लिखा है, इसका मतलब होता है क्वेश्चन आंसर। <clears throat> संख्या रहेगी 10, बनाना है पाँच और ये टोटल दो दो नंबर का होता है, ठीक है, तो दस मिलेगा। मैं इसका वीडियो बना चुका हूँ वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन का, दस मार्क्स का, जरूर देखिएगा। अगर जो भी मेरे इस वीडियो को देख रहा है भाई प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैं वीडियो डाला हूँ, आप देखिएगा, ठीक है। अब आइए यहाँ पे, इसके बाद ये समरी कौन सा दोस्त आप देख सकते हैं my dear, summary ये हो गया हमारा। समरी पूछेगा प्रोज में से, यानी कि कहानी में से तीन पूछता है, जवाब देना है एक और आएगा पाँच नंबर का। फिर समरी पोएट्री में से, फिर पोएट्री में से रहेगा तीन, जवाब देना है एक, वो भी पाँच नंबर का, ठीक है। इसका स्टोरी ऑफ इंग्लिश से क्वेश्चन रहेगा तीन, आंसर देना है एक, जिसमें रहता है what is the future of English India, या discuss English as a global language, या what is drama, या write a short note on old English, या मिडिल इंग्लिश, मॉडर्न इंग्लिश, यही सब पे रहता है दोस्त। एक क्वेश्चन का जवाब देना है पाँच नंबर का। इसके बाद मैच पोएट्स, यानी कि कवियों का नाम और उनके चैप्टर का नाम आता है मिलान करने के लिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई। तो इसीलिए मैं आपको बता दूं कि ये आपके सिलेबस है <clears throat> और इसको जरूर लिखना my dear. हो सकता है कि सौ नंबर क्वेश्चन यानी सौ ऑब्जेक्टिव दे दे, तो इसमें से किसी किसी की संख्या या तो कम हो सकती है या अधिक हो सकती है, बट किताब में से नहीं, ग्रामर में से हो सकता है। किताब को मैं जो दे दिया मतलब निश्चित वही आएगा, तो उसके लिए माफ़ करना दोस्त, क्योंकि सौ नंबर आएगा तो निश्चित है कि कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव की संख्या बढ़ा सकता है, ठीक है। तो मान लो कि हो सकता है कि स्पेलिंग मिस्टेक ज़्यादा दे दे, प्रीपोजिशन कहीं ज़्यादा दे दे, कुछ ना कुछ तो ज़्यादा देगा ही। तो ये हमारे टोटल आपके लिए से आप वीडियो देखिएगा, नहीं समझ में आए तो फिर हमसे पूछना दोस्त, मैं आपको फिर बताऊंगा। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, मैं इस PDF को आपके टेलीग्राम पे डाल दूंगा, आप वहां से स्क्रीनशॉट लेके खूब बड़े लिख लीजिए, ठीक है। तो अच्छा लगा दोस्त तो इसको आप पूरे विद्यार्थियों में शेयर कीजिए, जितने विद्यार्थी भी बैठे हैं घर पे ट्वेल्थ की तैयारी कर रहे हैं उन सब के पास भेज दीजिए, ताकि अपना सिलेबस कंप्लीट करें। और वेट कीजिएगा, मैं हिंदी का भी सिलेबस बना रहा हूँ, ठीक है। Thank you very much, जय हिंद, जय भारत।